तो वहीं Uttarakhand में Dhami सरकार का एक महीने का कार्यकाल पूरा हो चुका है और एक महीने के कार्यकाल पूरा होने पर मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा है कि इस एक महीने में कई अहम फैसले सरकार ने लिए हैं। तो केंद्रीय नेतृत्व का सहयोग भी सरकार को मिला है। सीएम धामी ने कहा है कि युवाओं को रोजगार से जोड़ने और उन्हें नौकरी मुहैया कराना सरकार का लक्ष्य है।
हमारा रोजगार को लेकर जो नौजवानों का मामला है, युवाओं का मामला है, वो हमेशा प्राथमिकता में रहा है पहले दिन से और वो प्राथमिकता में रहेगा। उसको लेकर हमने जो भर्तियाँ निकाली हैं, हमारा प्रयास रहेगा कि जल्द से जल्द उनकी भर्तियों की जो विज्ञप्तियाँ हैं वो प्रकाशित हो जाएँ और 15 अगस्त तक हमारी कोशिश है कि काफ़ी सारी भर्तियाँ निकलने वाली हैं जो जल्दी प्रकाशित होंगी। इसके साथ साथ हमने एक साल की समय सीमा बढ़ाई है। पेंडेमिक में जो लोग परीक्षाओं में भाग नहीं ले पाए हैं प्रतियोगी परीक्षाओं में, उनके लिए, और साथ ही साथ डॉक्टरों का स्टाइपेंड बढ़ाया है, साढ़े सात हज़ार से सत्रह हज़ार किया है। इसी तरीके से <clears throat> IAS और पीसीएस की कोचिंग करने वाले जो प्री परीक्षा में पास होंगे, एनडीए सीडीएस की परीक्षा में पास होंगे, उन सब के लिए हमने जो है पचास हज़ार रुपये की आर्थिक आधार पर जो कमजोर होंगे उनके लिए आर्थिक सहायता की यहाँ से व्यवस्था।
तो Dhami सरकार के एक महीने का कार्यकाल पूरा हो चुका है और ये एक महीना काफी जो है फोकस यहाँ पर रहा और कई अहम फैसले लिए गए हैं। तो इस कार्यकाल को पूरा होने पर क्या कुछ वहाँ पर जमीनी स्तर पर स्थितियाँ देखने को मिल रही है, सीधा रुख करेंगे हमारे संवाददाता ज्ञानेंद्र तिवारी का, जो कि हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। ज्ञानेंद्र, Dhami सरकार का एक महीने का कार्यकाल पूरा हो चुका है और ये एक महीना काफी अहम रहा Dhami सरकार के लिए, जिसमें कई अहम फैसले लिए गए।
देखिए, Dhami ने 4 जुलाई को मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी और ऐसे में काफी चुनौतीपूर्ण उनका जो सफर है वो रहा है। ऐसे में हम अगर देखें तो उन्होंने जो संगठन और सरकार के जो तालमेल की जो कमियाँ अक्सर देखने को मिलती रही हैं उसको भी भरने का काम किया। अपने कैबिनेट में उन 4 राज्य मंत्रियों को मंत्री का दर्जा भी दिया और ऐसे में जिस तरीके से कहा यह जा रहा था कि जो संतुलन बरकरार नहीं रहता है भाजपा के अंदर सरकार और संगठन का, उसे कहीं ना कहीं इन दिनों उन्होंने बरकरार रखने का काम किया। दूसरी तरफ अगर हम फोकस करें, नौकरशाही, अक्सर ये बात कही जाती है Uttarakhand के अंदर, चाहे वो भाजपा की सरकारें रही हों या कांग्रेस की सरकारें रही हैं, नौकरशाही लगातार हावी रहती हैं Uttarakhand में। ऐसे में जिस तरीके से नए मुख्यमंत्री के रूप में कार्यभार ग्रहण करने के ठीक कुछ ही दिनों के बाद जो लगातार जो तबादले हैं वो बड़े स्तर पे आईएएस अधिकारियों को देखने के मिले हैं। जो मुख्य सचिव हैं वो भी बदले गए। इसके अलावा जो बड़े कई सचिव स्तर के जो अधिकारी हैं, चाहे जिलाधिकारी स्तर के जो अधिकारी रहे हों, उन आईएएस अधिकारियों के तबादले लगातार एकाएक देखने को मिला है। इसके अलावा अगर हम बात करें जिस तरीके से मुख्यमंत्री ने शपथ लेते ही छह संकल्प लिया था, चाहे वो भ्रष्टाचार मुक्त सरकार की बात हो या फिर कोविड के दौरान कामकाज के, और इसके अलावा महिलाओं को लेके, युवाओं को लेके रोज कहीं ना कहीं रोजगार उपलब्ध कराने की, उन्हें सशक्त करने की जो योजनाओं की बात हो, उन दिशा में लगातार अगर काम अगर हम देखें तो देखने को मिला है। क्योंकि जिस तरीके से हमने देखा वात्सल्य योजना के जरिए,
और ज़ाहिर तौर पर ज्ञानेंद्र, इस एक महीने में जो अहम फैसले लिए गए हैं वो कहीं ना कहीं प्रदेश हित में लिए गए हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो Dhami सरकार का इस वक्त इस वक्त जो फोकस है वो युवाओं को लेकर काफी देखा जा रहा है और युवाओं को नौकरी दिलाना प्राथमिकता कहीं ना कहीं माना जा रहा है सरकार की तरफ से।
देखिए, भाजपा का जो नारा है 16 प्लस और युवा मुख्यमंत्री, यही वजह है कि युवाओं पे ज़्यादा फोकस है। और ऐसे में युवा मुख्यमंत्री के साथ युवाओं को जो साधने की कोशिश है वो भाजपा के अंदर अक्सर देखने को मिली है। आज ही जिस तरीके से एक महीने के कार्यकाल पूरा होने पे मुख्यमंत्री ने खुद ही ये बात कही कि रोजगार के संसाधन उपलब्ध कराने की दिशा में नौकरियाँ जो भर्तियाँ निकाली गई हैं उन्हें जल्द से जल्द पूरा करने की दिशा में 15 अगस्त तक सभी प्रकार की जो योजनाएँ हैं, चाहे भर्तियाँ हैं, उन्हें जिन जो भी रुकावटें हैं उनमें उसे पूरा करने के जो निर्देश हैं वो अधिकारियों को उनकी तरफ से दिए गए हैं। क्योंकि समय काफ़ी कम है, सरकार के पास कम समय है और इस कम समय में Dhami सरकार को साबित करना होगा, कुछ करके दिखाना होगा, तभी 2022 में भाजपा को जीत बेहतर तरीके से और एक लक्ष्य जो रखा है 16 प्लस का वो हासिल कर पाएँगे। ये चुनौती है Dhami सरकार के लिए और इसी को पूरा करने के लिए तमाम जो वादे किए हैं जनता से।
और जाहिर तौर पर ज्ञानेंद्र, ये जिस तरह से एजेंडा सेट किया गया है, इस एजेंडे को न सिर्फ इसलिए कि ये प्रदेश हित में और युवाओं के हित में, बल्कि आने वाले जो चुनाव है उस लिहाज से भी काफी इंपॉर्टेंट ये जो फैसला है, ये कदम हो जाता है, क्योंकि जिस एजेंडे को लेकर, क्योंकि युवा वर्ग में कहीं ना कहीं नाराजगी देखने को मिल रही थी, अब उसी युवा वर्ग को खुश करने की लगातार कवायदें जारी है, कदम उठाए जा रहे हैं उनके हित में, और जो आने वाले चुनावों पर भी गहरा प्रभाव छोड़ेगा। ज्ञानेंद्र।
देखिए, जो बेरोजगारी का मुद्दा रहा है कोविड काल की वजह से जिस तरीके से काफ़ी जो कंपनियाँ बंद हुई, नौकरी के जो लाले हैं वो पूरे देश भर में रहा, उसे Uttarakhand भी अछूता नहीं रहा। ऐसे में जो पलायन हुआ बाहरी राज्यों से, जो Uttarakhand वापस लौटे जो लोग रहे उनको लेके हालाँकि मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना के तहत तमाम जो योजनाओं की शुरुआत की गई, लेकिन जिस तरीके से लगातार जो नौकरियों की मांग Uttarakhand के अंदर जो युवाओं की रही है, ऐसे में जिस तरीके से लगातार विपक्ष ने भी इस मसले को भुनाने का काम किया और अब ये बात भाजपा को समझ में आई है कि कहीं ना कहीं हम युवाओं को जिस तरीके से कहीं ना कहीं छोड़ नहीं सकते हैं, उनको साथ के चलना पड़ेगा।
हम्म। जी।
यही वजह है कि युवा मुख्यमंत्री के साथ उन्हें साधने की कोशिश भाजपा की है और युवा मुख्यमंत्री लगातार युवाओं पे फोकस बनाए हुए हैं, महिलाओं पे फोकस बना के रखे हैं, चाहे महिलाओं के सशक्तिकरण की बात हो, योजनाओं के जरिए उत्थान की बात हो, युवाओं को नौकरी दिलाने की बात हो, रोजगार से जोड़ने की बात हो, इस ओर ज्यादा फोकस इस दौरान देखने को मिल रहा है ताकि 2022 के विधानसभा चुनाव में कोई चूक ना रह जाए, कोई कमी ना रह जाए जिसका फायदा विपक्ष को मिल सके।
हम्म। बिल्कुल तौर पर ज्ञानेंद्र, फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया आपका जुड़ने के लिए, जानकारी देने के लिए। तो जो एजेंडा यहाँ पर सेट किया गया है, आने वाले वक्त में वो कितना प्रभाव डालेगा, ये एक बड़ा सवाल हो जाता है।